हलो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में आपको यह बताने जारूं की कैसे आप अपने वीव वाई 33S Android में आप जो है इसके अगले पेज में आपको नीचे आना है अपर आपको यह option मिल जाएगा accessibility बटन का इसे आपको सेलेक्ट करना है यह आपका पेज ओपन होगा accessibility बटन का इसमें जो जितने भी नीचे की साइड यह option दे रहे ना यह option आपके जो ने किसी दूसरे बटन पर काम करते हैं ठीक ह आपको मैं समझाने के लिए कुछ ऐसे options के ना shortcut बटन ले लेता हूं ताकि आपको ठीक से समझ में आ सके ठीक है accessibility बटन सेटिंग किस के ओपर apply होती है किस के ओपर काम करती है इसके लिए मैं कुछ settings के यहा पर shortcut बटन लेने वाला हूं ठीक है आपको ठीक से समझ में आ सके आ अपने accessibility बटन सेटिंग में वापिस चलते हैं देखिए दोस्तों यहां पर मैंने कुछ दो सेटिंग्स के मैंने यह shortcut बटन ले लिए है तो यह shortcut बटन होते है इन shortcut बटन के ओपर आपकी accessibility बटन सेटिंग काम करती है apply करती है ठीक है जैसे यह देखिए size का option है size पे select करेंगे बड़ा कर सकते हैं अब आपको जोने नीचे की साइड यह option दे रखा है fade when not in use इसके सामने बटन को tap करके on कर देना है तो यहां पर दोस्तों यह आपका जोना जो shortcut बटन यह आपके धुंदले हो जाते है अगर आप इनका option बटन का use नहीं करेंगे ना तो आपके बटन इतन इतना रखना है यहां से आप अजजेस्ट कर सकते हैं तो यहां से आप जो आना यह सैटिंग आपकी इस तरीकिसे काम करती है एकसेसबिलिटी बटन सैटिंग दोस्तों आपके मुवाइल सिस्टम में काफी सारे ऐसे options होते हैं जिनके इस तरीकी के shortcut बटन होते है तो इन जो आपको इस वीडियो में देवी जानकरी समझ में आ गई होगी